नमस्कार छात्रों, एडवोकेट बापू साहेब भोंडे हाई स्कूल के डिजिटल स्कूल में आप सबका सहर्ष स्वागत है। छात्रगणों, आज से हमारे दूसरी इकाई यानी सेकेंड टर्म की शुरुआत हो रही है। मैं छाया काले आज आपको हिंदी यह विषय में हिंदी महीने पाठ क्रमांक चौदह name of months in Hindi यह पढ़ाने वाली हूँ। देखो छात्रों, हम जब स्कूल में नर्सरी में प्रवेश लेते हैं तब से हम कॉन्वर्सेशन या विषय में मंथ ऑफ द ईयर यह सीखते हैं। नर्सरी से लेकर कक्षा चार तक हम यह बार बार सीखते आए हैं। आज हम अपने हिंदी यह विषय में फिर से एक बार इसकी जानकारी लेंगे। छात्रगणों, आज तक हमने अपने साल की शुरुआत जनवरी, फरवरी इन महीनों से की है, लेकिन अब हम अपने हिंदी महीने सीख रहे हैं और हिंदी मराठी ये दोनों महीने लगभग एक जैसे ही होते हैं। चलो तो अब हम कौन से हैं ये जरा देखेंगे। तो हिंदी महीनों का पहला महीना है चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण। श्रावण यानी सावन का महीना, भाद्रपद यानी भादो, अश्विन, अश्विन को हम कहते हैं कुआर, फिर कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ, फाल्गुन। फाल्गुन यानी फागुन का महीना। ठीक है, अब हमने ये बारह ही महीने देखे हैं। अब हम ये महीने और इनसे जुड़े त्योहार भी देखेंगे। पहला महीना है चैत्र, और चैत्र हिंदी कैलेंडर में भी और मराठी कैलेंडर में एक जैसे ही होता है। ये साल की शुरुआत करता है और ये साल का पहला महीना है। और पहला त्योहार भी क्या होता है, सोचो जरा, कौन सा है ये त्योहार? यस, गुड़ी पाड़वा। चैत्र महीने में गुड़ी पाड़वा आता है और इसी दिन गुड़िया खड़ी करके हम यह साल की और त्योहारों की शुरुआत भी करते हैं। अब देखेंगे इस महीने में और कौन-कौन से त्योहार आते हैं। रामनवमी, जिस दिन हम रामलीला सुनते हैं, और हनुमान जयंती है ना।
अब देखेंगे साल का दूसरा महीना। और साल का दूसरा महीना है वैशाख। इस महीने में हमारी स्कूल की छुट्टियाँ भी शुरू होती हैं और बाहर कड़ी धूप की वजह से हम घर में ही बैठे रहते हैं। और इस महीने में शादियाँ भी ज़्यादातर होती हैं, इसलिए हम धूमधाम करते हैं। और इस महीने में त्यौहार आता है अक्षय तृतीया। और इस महीने के एक तारीख को त्यौहार आता है महाराष्ट्र दिन। ठीक है? अब हम देखेंगे साल का तीसरा महीना, जो है ज्येष्ठ। और इस महीने में बारिश की शुरुआत भी होती है। ये महीना स्त्रियों के लिए बड़ा अच्छा होता है। और बारिश की वजह से मिट्टी की हम अच्छी खुशबू भी ले सकते हैं, एहसास भी कर सकते हैं। इस महीने में वट पूर्णिमा यह त्यौहार आता है। अब हम साल का चौथा महीना देखेंगे। कौन सा है ये? आषाढ़। और ये महीने में हम, हमारे यहाँ पर ज़ोर से बारिश की शुरुआत हो जाती है। और त्योहार रहता है जो पूरे महाराष्ट्र का दैवत है, विट्ठल पांडुरंग। यह भगवान की पंढरपुर यह गाँव में बड़ी सी यात्रा होती है। इस दिन हमारे स्कूल को भी छुट्टी मिलती है। इसी महीने में गुरु पूर्णिमा गुरु पूर्णिमा को ही हम व्यास पूजा, भगवान व्यास की पूजा करते हैं। अपने स्कूल में शिक्षक, अध्यापकगण की इस दिन हम पूजा करते हैं, ठीक है? अब हम देखेंगे साल का पांचवा महीना, कौन सा है ये? हाँ, श्रावण यानी सावन का महीना। और ये महीने में तो त्योहार ही त्योहार होते हैं। नागपंचमी इस दिन हम नागराज की पूजा करते हैं। उसके बाद आती है नारली पूर्णिमा। इस दिन हम हमारे कोली बांधव समुंदर में नारियल छोड़ते हैं और अपने धंधे की शुरुआत भी करते हैं। उसके बाद आती है रक्षाबंधन। इस दिन बहन अपने भाई के कलाई पर राखी बांधती है। इसे हम रक्षाबंधन कहलाते हैं। और सबसे अच्छा त्योहार रहता है कौन सा है? हाँ, हमारा राष्ट्रीय त्योहार पंद्रह अगस्त। इस दिन हम अपना झंडा फहराते हैं। उसके बाद आता है जन्माष्टमी। जन्माष्टमी मीन्स श्री कृष्णाष्टमी। इस दिन हमारे कन्हैया लाल की भी हम पूजा करते हैं। दही हंडी जैसे त्योहार हम धूमधाम से मनाते हैं। ठीक है?
इसके बाद छठा महीना है भाद्रपद, यानी भादों का महीना। ये महीने में अपने गणपति बप्पा का आगमन होता है। गौरी गणपति की पूजा भी की जाती है, जिसकी हम पूरे साल भर राह देखते हैं। ये महीने में सब जगह गणराज जी की पूजा, आरती और साथ में हरतालिका, ऋषि पंचमी, गौरी पूजन यह भी धाम धूम से करते हैं। यह दस दिन चलने वाला यह त्यौहार हमारी यादगार दिनों में एक होता है, जिसकी हम पूरी साल भर राह देखते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे सातवां महीना। यह साल का सातवां महीना कौन सा है? अश्विन। और ये अश्विन महीने में महीने की शुरुआत ही त्योहारों से होती है और इस महीने में त्योहारों की बौछारी रहती है। महीने की शुरुआत में ही माता रानी जी का नवरात्रोत्सव होता है। फिर गांधी जयंती और लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती होती है। नवरात्रोत्सव के बाद दस दिन के बाद दशहरा और रावण दहन होता है। उसके बाद आती है कोजागिरी मीन्स शरद पूर्णिमा, उसमें दुग्ध शर्करा योग होता है। और बाद में आता है दीपोत्सव यानी दीपावली, जो दियों का त्योहार है। इस त्योहार के पाँच दिन होते हैं और इन दिनों में आई सारी खुशियाँ, खुशियों में हम दंग हो जाते हैं। दीपावली का पहला दिन रहता है धनत्रयोदशी, दूसरा दिन नरक चतुर्दशी और तीसरा दिन रहता है लक्ष्मी पूजन और बाकी के दो दिन अगले महीने में आते हैं। तो ये अगला महीना कौन सा है ये देखते हैं। हाँ, कार्तिक। कार्तिक महीने के पहले दिन को ही हम कहते हैं बाल प्रतिपदा मीन्स दीपावली का पाड़वा। इस दिन ये पूरा दिन शास्त्रों में शुद्ध माना गया है और इस दिन सारे शुभ काम किए जाते हैं। ठीक है, और लास्ट पांचवा दिन है दीपावली का भाई बीज का, जो भाई बहन के रिश्ते की तोहीन करता है। और फिर चालू हो जाती है तुलसी विवाह की तैयारी और तुलसी विवाह पाँच दिन चलता है। एकादशी से लेकर पूर्णिमा, त्रिपुरारी पूर्णिमा तक तुलसी विवाह शुरू रहता है। फिर त्रिपुरारी पूर्णिमा मीन्स दियों की पूजा, दिए सैकड़ों दिए जलाकर अपनी खुशियाँ हम द्विगुणित करते हैं।
अब बारी आती है साल के नौवें महीने की, और वह है मार्गशीर्ष। इस महीने में दत्त जयंती यह त्यौहार आता है। त्रिमूर्ति यानी दत्त महाराज की इस दिन पूजा अर्चा की जाती है। अक्कलकोट और गाणगापुर ये दोनों नगरों में यह त्यौहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। और उसके बाद आता है अपने बाल दिन यानी चाचा नेहरू का जन्मदिन। इसमें बच्चे बहुत सारी खुशियाँ एक दूसरे से बांटते हैं। अब साल का दसवां महीना कौन सा है ये? ये महीना है पौष, और पौष महीने में त्योहार आता है मकर संक्रांति, जो हर साल चौदह जनवरी को आता है। अब कभी-कभी पंद्रह जनवरी को भी आता रहता है। और उसके बाद इस दिन हम तिलगुल से बने लड्डू खाते हैं और एक दूसरे को भी तिलगुल देते हैं। अतः अब इसी महीने में अपना एक राष्ट्रीय त्योहार आता है, वह कौन सा है? हाँ, छब्बीस जनवरी यानी गणतंत्र दिन। अब हम देखेंगे साल का ग्यारह महीना माघ। माघ इस महीने में त्योहार कौन से आते हैं? हाँ, रथ सप्तमी, रामदास नवमी और महाशिवरात्रि। संत रामदास जी की इस दिन पूजा की जाती है, जिन्होंने हमें एक महान ग्रंथ दिया है और उसका नाम है दास बोध, जो हम पढ़ते हैं। उसके बाद आती है रथ सप्तमी, जो हम तिल गुल देकर उसकी पूजा करते हैं। और जिस दिन त्रिपुरारी पूर्णिमा होती है उसके दूसरे ही दिन से दास नवमी तक हम लोग सूर्य नमस्कार और योग साधना करते हैं, जिसकी समाप्ति हम रामदास नवमी के दिन करते हैं। और उसके बाद आता है हमारा मनपसंद त्योहार महाशिवरात्रि। इस दिन भगवान शिव जी की पूजा की जाती है। ठीक है बच्चों, अभी साल का आखिरी यानी लास्ट महीना आता है फाल्गुन, फागुन का महीना। इस महीने में सारे त्योहारों की समाप्ति होती है और इसी महीने में हमारा एक मनपसंद और सबके मन को भाने वाला त्योहार रहता है। कौन सा है वो? हाँ, होली, धुलिवंदन और रंग पंचमी। यह त्योहार पाँच दिन का रहता है। होली के दिन होली का दहन किया जाता है धुलिवंदन के दिन से लेकर रंग पंचमी तक रंगों की शुरुआत होती है और रंग पंचमी के दिन भगवान कानिफनाथ जी महाराज की पूजा की जाती है। तो बच्चों, कैसे लगे आपको ये हिंदी महीने और इनसे जुड़े त्योहार? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करो, कमेंट्स दो और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो। धन्यवाद।